Hi guys, welcome to my channel. So हाजिर हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ। सो गाइस, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि कैसे आप अपने Canon 200D और 200D Mark II के साथ अच्छी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो गाइस, इसमें मैं आपके साथ दो चीज़ें शेयर करूँगा। पहली कि जैसे ये वाली वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, इसमें आपकी क्या सेटिंग्स रहेंगी, और दूसरी गाइस आप कैसे अपने ही इसी Camera के साथ 200D और 200D Mark II दोनों के साथ आप कैसे सिनेमैटिक शॉट्स भी क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस, दोनों की मैं सेटिंग्स आपके साथ शेयर करूंगा। सो गाइस, टाइम वेस्ट ना करते हुए अब हम चलते हैं सीधा वीडियो पे। सो गाइस, अब हम आ चुके हैं अपने Camera के मेन्यू सेटिंग्स में। हम वीडियो मोड में आ चुके हैं। अब हमने सबसे पहला काम क्या करना है, हमने अपनी वीडियो की सेटिंग देखनी है या वीडियो का हमने सिस्टम देखना है कि कौन सा है। सबसे पहले गाइस हम अपने इसमें स्क्रू वाले में थर्ड ऑप्शन में जाएंगे और सबसे पहले हम चेक करेंगे वीडियो सिस्टम। सो गाइज़, ये हमें यहाँ हमें दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है एन टी एस सी और दूसरा है पाल। सो गाइज़, हमने यहाँ पे इसको पाल में ही रखना है बिकॉज़ हमारे जो इंडिया या हमारे एशियन कंट्रीज़ में हमारा पाल फॉर्मेट जो हमारे यहाँ पे लाइटिंग सेटअप होता है वो 50 गीगाहर्ट्ज़ पे आता है। सो इस वजह से हम इसको पाल रखते हैं। जैसे अगर आप यूएसए या कनाडा साइड हैं तो वहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी है वो 60 गीगाहर्ट्ज़ पे आती है, सो लोग वहाँ पे इसलिए एन टी एस सी रखते हैं। और अगर आप एन टी एस सी पे रखेंगे तो आपको 60 फ्रेम पर सेकंड मिलेगा और अगर आप पाल पे रखते हैं तो आपको 50 एफ पी एस मिलेगा। सो गाइज़, अब हम चलते हैं अपने एफ पी एस पे ही। सो गाइज़, फ्रेम पर सेकंड की अगर मैं बात करूं तो अगर तो आप नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, जैसे ये नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है, इसमें कोई सिनेमैटिक शॉट्स नहीं है, सो आप ये गाइज़ 25 पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फुल एच डी में आपको ध्यान रखना है कि आपको जो भी रिकॉर्डिंग करनी है फुल एच डी में। और अगर आप सिनेमैटिक शॉट्स ले रहे हैं या आपको लगता है कि आपको बाद में फुटेज स्लो मोशन करनी पड़ सकती है और आप इंडोर शूट कर रहे हैं, सो इंडोर में आपको प्रेफर करूंगा कि आप 50 एफ पी एस पर ही शूट कीजिए। लेकिन अगर मैं आपको एक अपनी ही राय दूं तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप सिर्फ चाहे आप नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो चाहे आप सिनेमैटिक कर रहे हो, आप दोनों 50 एफ पी एस पर ही रिकॉर्ड कीजिए। मेक श्योर कि आपने फुल एच डी ऑन किया हो, क्योंकि इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, 50 F P S full H D और 50 F P S non H D. So guys, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ जो हमने यूज़ करना है वो है guys picture style. So guys, यहाँ पे आपको बहुत तरह के पिक्चर स्टाइल देखने को मिल जाते हैं, जैसे ऑटो है, स्टैंडर्ड है, पोर्ट्रेट है, लैंडस्केप है, फाइन डिटेल, न्यूट्रल एंड और भी है क्या, फेथफुल या मतलब मोनोक्रोम में black and white like so यहाँ आप अपना भी कुछ कस्टम क्रिएट कर सकते। अगर तो आप कलर ग्रेडिंग नहीं करना चाहते हैं सो गाइज़ आप स्टैंडर्ड रख सकते हैं, या अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं तो आप ऑटो भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप स्टैंडर्ड रखते हैं तो आप इसमें अपने अकॉर्डिंगली थोड़ा सा सेट कर सकते हैं, जैसे मैंने किया हुआ है। सो जैसे आप देख पा रहे हैं मैंने शार्पनेस एक स्टेप बढ़ाई है, और आप एक अगर कलर टोन को भी बढ़ा देते हैं सो आपकी जो नेचुरल कलर है वो बहुत अच्छे आएंगे। अगर आप कलर ग्रेडिंग नहीं करते हैं तो आप ये सेटिंग रख सकते हैं अपने Camera में। अदरवाइज़ अगर आप कलर करेक्शन करते हैं सो आप न्यूट्रल में आप जाके शूट कर सकते हैं। सो गाइज़ अब अब हम बात करते हैं, मेजर रोल प्ले करता है एक वीडियो में, वो है गाइज़ इसका auto focus method. So guys इसमें आपको तीन तरह के ऑटो फोकस दिए जाते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। सो, इसमें सबसे पहला है ये लाइव वन पॉइंट ए एफ, मतलब इसमें आप अगर सेलेक्ट करते हो तो आपको मतलब जो जहाँ पर भी आपका सब्जेक्ट है, जैसे आपको ये वाइट एक रेक्टेंगल मिल जाएगा, तो जहाँ आप मूव करेंगे ये सिर्फ वहीं तक लाइक वहाँ वहाँ फोकस करेगा। तो वही सबसे इसका ये ड्रॉबैक ये है कि सपोज़ अगर आपका सब्जेक्ट चल के थोड़ा इस तरफ आ गया तो इसका फोकस यहीं पे फिक्स रहेगा। सो ये आप ये वाला मत यूज़ कीजिए। दूसरा है गाइज ये smooth zone A F. So guys ये जो है सब्जेक्ट को अपने अकॉर्डिंगली ही सेलेक्ट करता है, जैसे जहाँ जहाँ अगर इसको लग रहा है कि ज़्यादा बड़ा ग्रुप है तो उसके अकॉर्डिंगली ये मूव कर सकता है। लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे मज़ेदार इसका जो तो गाइस जो सबसे मज़ेदार इसका ऑप्शन है वो है गाइस ये हम ट्रैकिंग वाला इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसको सिलेक्ट करने के बाद आप जैसे जैसे आप जहाँ भी मूव करेंगे सो ये ऑटोमेटिकली उसके साथ मूव करता रहेगा। लाइक सो आपका जो सब्जेक्ट है तो गाइस जो आपके सब्जेक्ट का जो फेस है वो प्रॉपरली फोकस्ड रहेगा। सो ये एक बहुत ही अच्छा, और इसमें जो guys dual pixel auto focus system दिया गया है वो तो बिल्कुल मैं क्या बताऊं आपको, बहुत ही अच्छा दिया गया है। ये बिल्कुल लाइक जैसे हम 80D की बात करते हैं कई बार, जो 80D में सेंसर दिया गया है ड्यूल पिक्सल वाला, वही सेम इसमें भी है। सो इसका जो ये ऑटो फोकस का जो ट्रैकिंग सिस्टम है ये बहुत अच्छा है। ये वाला ऑप्शन ही हमेशा चूज़ करें, A F method, choose auto focus method in live view shooting. So guys अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, वो है गाइज इसकी शटर स्पीड। सो गाइज अब हम बात करेंगे Camera की शटर स्पीड की, कि आपको वाइल वीडियो रिकॉर्डिंग आप क्या शटर स्पीड रख सकते हैं। सो गाइज अगर तो आप सिनेमैटिक वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आप अपनी शटर स्पीड हंड्रेड वन बाई हंड्रेड रख सकते हैं। सो गाइज़ अगर आप लाइक नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, जैसे मैं यूट्यूब वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, विद लाइटिंग सेटअप। सो आप इसकी स्पीड 50 तक भी ले जा सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली जो भी करेक्ट एक्सपोजर होगा वो आप सेट कर सकते हैं आईएसओ और अपर्चर से। और गाइज़ यहाँ मैं आपको एक टिप देना चाहूँगा, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्टेबलाइजेशन ऑन का बटन है, तो गाइज़ आप हमेशा इसको ऑन ही रखिएगा। अगर आप इसको ऑफ रखेंगे तो आपकी वीडियो में शेक या लाइक किसी तरह की जर्क आ सकती है। सो आप इसको ऑन रखिएगा। और इसके साथ जो किट Lens हमें STM का Lens जो मिलता है वो बहुत ही अच्छा है। सो उससे भी आप काफ़ी अच्छी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और बड़ी स्मूथ और क्रिस्प वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो गाइज़ अगर आप इस Camera के कुछ लाइव सैम्पल videos देखना चाहते हैं, सो गाइज़ मैंने यहाँ पे एक वीडियो बनाई है, आई बटन में आपको मिल जाएगी, जिसमें आ, मैंने Canon 200D का मैंने Imagequality टेस्ट भी किया है और उसी में साथ में मैंने थोड़ी सी एंड में वीडियो भी बनाई है, लाइक मतलब मैंने फ़ोटो एंड वीडियो दोनों किया है, जिसमें मैंने वीडियो आपके साथ ड्राइव में लिंक शेयर किया हुआ है। सो आप इस वीडियो में जाके चेक कर सकते हैं। सो गाइस आपको वहाँ पे रॉ फुटेज मिल जाएगी जिसको आप चेक कर सकते हैं कि कैसे इसका फोकस सिस्टम काम करता है। मैंने प्रॉपरली उसमें दिखाया हुआ है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने नहीं किया है तो। सो तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care and keep clicking.